ओम शांति। तेरह जून 2020 की परमात्मा महावाक्य है। प्रेम के सागर परमात्मा हम बच्चों से कहते हैं, मीठे बच्चे, बाप का प्यार लेना हो तो आत्म अभिमानी होकर बैठो। बाप से हम स्वर्ग का वर्षा ले रहे हैं, इस खुशी में रहो। प्रश्न है, संगम युग पर तुम ब्राह्मण से फरिश्ता बनने के लिए कौन सी गुप्त मेहनत करते हो? उत्तर है, तुम ब्राह्मणों को पवित्र बनने की ही गुप्त मेहनत करनी पड़ती है। तुम ब्रह्मा के बच्चे संगम पर भाई बहन हो। भाई बहन की गंदी दृष्टि रह नहीं सकती। स्त्री पुरुष साथ रहते दोनों अपने को Bk समझते हो। इस स्मृति से जब पूरा पवित्र बनो तब फरिश्ता बन सकेंगे। ओम शांति। मीठे मीठे बच्चों, अपने को आत्मा समझकर यहाँ बैठना है। यह राज तुम बच्चों को भी समझाना है। आत्म अभिमानी होकर बैठेंगे तो बाप के साथ प्यार रहेगा। बाबा हमको राजयोग सिखलाते हैं। बाबा से हम स्वर्ग का वर्षा ले रहे हैं। यह याद सारा दिन बुद्धि में रहे, इसमें ही मेहनत है। यह घड़ी घड़ी भूल जाते हैं तो खुशी का पारा डल हो जाता है। बाबा सावधान करते हैं कि बच्चे देही अभिमानी होकर बैठो, अपने को आत्मा समझो। अभी आत्माओं और परमात्मा का मेला है ना, मेला लगा था, कब लगा था? ज़रूर कलयुग अंत और सतयुग आदि के संगम पर ही लगा होगा। आज बच्चों को टॉपिक पर समझाते हैं। तुमको टॉपिक तो ज़रूर लेनी है। ऊंच ते ऊंच है भगवान, फिर नीचे आओ तो ब्रह्मा विष्णु शंकर, बाप और देवताएं। मनुष्यों को यह पता नहीं है शिव और ब्रह्मा विष्णु शंकर का संबंध क्या है। किसी को भी उन्हों की जीवन कहानी का पता नहीं है।
त्रिमूर्ति का चित्र नामी ग्रामी है। यह तीनों हैं देवताएं। सिर्फ तीन का धर्म थोड़ी होता है, धर्म तो बड़ा होता है, डीटी धर्म। यह है सूक्ष्म वतनवासी। ऊपर में है शिव बाबा, मुख्य है ब्रह्मा और विष्णु। अभी बाप समझाते हैं, तुमको टॉपिक देनी है। ब्रह्मा सो विष्णु, विष्णु सो ब्रह्मा कैसे बनते हैं? जैसे तुम कहते हो हम शूद्र सो ब्राह्मण, ब्राह्मण सो देवता, वैसे इनका भी है। पहले पहले ब्रह्मा सो विष्णु, विष्णु सो ब्रह्मा। वह तो कह देते आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो आत्मा। अभी हम समझते हैं कि अंतिम जन्म में जो ब्रह्मा है वही सतयुगी फर्स्ट जन्म जो होगा उसमें विष्णु होगा, इसलिए ब्रह्मा सो विष्णु कहते हैं। जैसे तुम कहते हो हम शूद्र सो ब्राह्मण, ब्राह्मण सो देवता, वैसे इनका भी है। पहले पहले ब्रह्मा सो विष्णु, विष्णु सो ब्रह्मा। तो वो लोगों ने कह दिया है आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो आत्मा। तो यह तो रॉन्ग है ना, हो भी नहीं सकता। आत्मा तो परमात्मा की संतान है ना। तो इस टॉपिक पर अच्छी रीति समझाना है। कोई कहते हैं परमात्मा कृष्ण के तन में आए हैं। अगर कृष्ण में आए फिर तो ब्रह्मा का पार्ट खत्म हो जाता है। कृष्ण तो है सतयुग का पहला प्रिंस, वहाँ पतित हो कैसे सकते जिनको आकर पावन बनाए। बिल्कुल ही गलत है। यह बातें भी महारथी सर्विसेबल बच्चे ही समझते हैं, बाकी तो किसकी बुद्धि में बैठना ही नहीं है। यह टॉपिक तो बहुत फर्स्ट क्लास है। ब्रह्मा सो विष्णु, विष्णु सो ब्रह्मा कैसे बनते हैं, उनकी जीवन कहानी बतलाते हैं, क्योंकि इनका कनेक्शन है। शुरू ही ऐसे करना है। ब्रह्मा सो विष्णु एक सेकंड में, विष्णु सो ब्रह्मा बनने में चौरासी जन्म लगते हैं। यह बड़ी समझने की बात है। अभी तुम हो ब्राह्मण कुल के, प्रजापिता ब्रह्मा का ब्राह्मण कुल कहाँ गया? प्रजापिता ब्रह्मा की तो नई दुनिया चाहिए ना। नई दुनिया है सतयुग, जो अभी स्थापन करते हैं परमात्मा शिव बाबा प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा। वहाँ तो प्रजापिता है नहीं, सतयुग में उसकी दरकार ही नहीं है। कलयुग में भी प्रजापिता हो नहीं सकता, क्योंकि प्रजा तो नहीं है ना। हाँ, बच्चों का पिता है। वह है संगम युग पर। तुम अभी संगम पर हो, शूद्र से तुम ब्राह्मण बने हो। बाप ने ब्रह्मा को एडॉप्ट किया है। शिव बाबा ने इनको कैसे रचा यह कोई नहीं जानते। त्रिमूर्ति में रचता शिव का चित्र ही नहीं है, तो मालूम कैसे पड़े कि ऊंच ते ऊंच भगवान है। बाकी सब है उनकी रचना। यह है ब्राह्मण संप्रदाय, तो ज़रूर प्रजापिता चाहिए। कलयुग में तो हो न सके, सतयुग में भी नहीं। गाया जाता है ब्राह्मण देवी देवताएं नमः। अब ब्राह्मण कहाँ के हैं? प्रजापिता ब्रह्मा कहाँ का है? ज़रूर संगम युग का कहेंगे। यह है पुरुषोत्तम संगम युग। इस संगम युग का कोई भी शास्त्रों में वर्णन नहीं है। महाभारत लड़ाई भी संगम पर लगी है, न कि सतयुग या कलयुग में। पांडव और कौरव, यह है संगम पर। तुम पांडव संगम युगी हो तो कौरव कलयुगी है। गीता में भी भगवानुवाच है ना, तुम हो पांडव दैवी संप्रदाय, तुम रूहानी पंडे बनते हो। तुम्हारी है रूहानी यात्रा जो तुम बुद्धि से करते हो। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो, याद की यात्रा पर रहो। जिस्मानी यात्रा में तीर्थों आदि पर जाकर फिर लौट आते हैं। वह आधा कल्प चलती है, द्वापर और कलयुग। यह संगम युग की यात्रा एक ही बार की है। तुम जाकर मृत्यु लोक में वापस नहीं आएंगे। यहाँ से शरीर छोड़ेंगे फिर तो अमरलोक में आएंगे, आत्मा पवित्र बन जाएगी। पवित्र बन फिर तुमको पवित्र दुनिया में आना है, इसलिए अब तुम पवित्र बन रहे हो। तुम जानते हो अभी हम ब्राह्मण संप्रदाय के हैं, फिर दैवी संप्रदाय विष्णु संप्रदाय बनते हैं।
सतयुग में देवी देवताएं विष्णु संप्रदाय है। वहाँ चतुर्भुज की प्रतिमा रहती है, जिससे मालूम पड़ता है यह विष्णु संप्रदाय है। यहाँ प्रतिमा है रावण की, तो रावण संप्रदाय है। तो ये टॉपिक रखने से मनुष्य वंडर खाएंगे। अब तुम देवता बनने के लिए राजयोग सीख रहे हो। ब्रह्मा मुखवंशावली ब्राह्मण, तुम शूद्र से ब्राह्मण बने हो, एडॉप्ट किए हुए हो। ब्राह्मण भी यहाँ हैं, फिर देवता भी यहाँ बनेंगे। डिनास्टी यहाँ ही होती है। डिनास्टी राजाई को कहा जाता है। विष्णु की डिनास्टी है, ब्राह्मणों की डिनास्टी नहीं कहेंगे। डिनास्टी में राजाई चलती है, एक पिछाड़ी दूसरा फिर तीसरा। अभी तुम जानते हो हम हैं ब्राह्मण कुलभूषण, फिर देवता बनते हैं। ब्राह्मण सो विष्णु कुल में, विष्णु कुल से आते हैं क्षत्रिय चंद्रवंशी कुल में, फिर वैश्य कुल में, फिर शूद्र कुल में, फिर ब्राह्मण सो देवता बनेंगे। अर्थ कितना क्लियर है। चित्रों में क्या-क्या दिखाते हैं। हम ब्राह्मण सो विष्णुपुरी के मालिक बनते हैं। इसमें मूंझना नहीं चाहिए। बाबा जो ऐसे ऐसे अर्थात निबंध देते हैं उस पर फिर विचार सागर मंथन करना चाहिए। किसको कैसे समझाए जो मनुष्य वंडर खाए, यह इनकी समझानी तो बहुत अच्छी है। सिवाय ज्ञान सागर और तो कोई समझा न सके। विचार सागर मंथन कर फिर बैठ लिखना है, फिर पढ़ो तो ख्याल में आएगा। यह यह अक्षर ऐड करने चाहिए। बाबा भी पहले पहले मुरली लिखकर तुमको हाथ में दे देते थे, फिर सुनाते थे। शिव बाबा पहले पहले मुरली लिख लेते थे, फिर हमें हाथ में देते थे ताकि हम पढ़े, सारी बातें गहराई से समझ सके, क्लियर हो, है ना। फिर सुनते थे मुरली, जितनी बार सुनते हैं उतनी ही बार उसके अर्थ जो है क्लियर होते जाते हैं। तो जितना पढ़ेंगे, जितना सुनेंगे, उतना उस मुरली को और गहराई से समझ सकेंगे। तो बाबा कहते हैं सिवाय ज्ञान सागर के और तो कोई समझा न सके ना, तो विचार सागर मंथन करना है।
पढ़ो तो ख्याल आएगा, यह यह अक्षर ऐड करने चाहिए। बाबा भी पहले पहले Murli लिखकर तुमको देते थे ना हाथ में, फिर सुनाते थे। यहाँ तो तुम घर में बाबा साथ रहते हो, अब तो तुमको बाहर में जाकर सुनाना पड़ता है। यह टॉपिक बड़ी वंडरफुल है, ब्रह्मा सो विष्णु, इनको कोई नहीं जानते। विष्णु की नाभि से ब्रह्मा दिखाते हैं, जैसे गांधी की नाभि से नेहरू, परंतु डिनास्टी तो चाहिए ना। ब्राह्मण कुल में राजा ही नहीं है। ब्राह्मण संप्रदाय सो बनते हैं डीटी डिनास्टी, फिर चंद्रवंशी डिनास्टी में जाएंगे, फिर वैश्य डिनास्टी में। ऐसे हर एक डिनास्टी चलती है ना। सतयुग है वाइसलेस वर्ल्ड, कलयुग है विशियस वर्ल्ड। यह दो अक्षर भी कोई की बुद्धि में नहीं है, नहीं तो यह ज़रूर बुद्धि में होने चाहिए कि विशियस से वाइसलेस कैसे बनते हैं। मनुष्य न वाइसलेस को जानते हैं न विशियस को। तुमको समझाया जाता है देवताएं वाइसलेस है। ऐसे कभी सुना नहीं कि ब्राह्मण वाइसलेस है। नई दुनिया है वाइसलेस, पुरानी दुनिया है विशियस। तो ज़रूर संगम युग दिखाना पड़े, इसका किसको भी पता नहीं। पुरुषोत्तम मास मनाते हैं ना, वह तीन वर्ष बाद एक मास मनाते हैं। तुम्हारा पाँच हजार वर्ष बाद एक संगम युग आता है। मनुष्य आत्मा और परमात्मा को यथार्थ नहीं जानते हैं, सिर्फ कह देते हैं चमकता है अजब सितारा। बस जैसे दिखाते हैं। रामकृष्ण परमहंस का चेला विवेकानंद कहता था, मैं गुरु के सामने बैठा था। गुरु का भी ध्यान तो करते हैं ना। अभी बाप कहते हैं माम एकम याद करो। ध्यान की तो बात ही नहीं, गुरु तो याद है ही। खास बैठ कर के याद करने से याद आएगा क्या? उनकी गुरु में भावना थी कि यह भगवान है, तो देखा कि उनकी आत्मा निकल मेरे में लीन हो गई। उनकी आत्मा कहाँ जाकर बैठी, फिर क्या हुआ, कुछ भी वर्णन नहीं। बस खुश हुआ, हमको भगवान का साक्षात्कार हुआ। भगवान क्या है वह नहीं जानते। बाप समझाते हैं, सीढ़ी के चित्र पर तुम समझाओ। यह है भक्ति मार्ग। तुम जानते हो, एक है भक्ति की बोट अर्थात नाव, दूसरी है ज्ञान की।
ज्ञान अलग, भक्ति अलग है। बाबा कहते हैं, हमने तुमको कल्प पहले ज्ञान दिया था, विश्व का मालिक बनाया था। अब तुम कहाँ हो? तुम बच्चों की बुद्धि में सारा ज्ञान है। कैसे और डिनास्टी आती है, कैसे झाड़ बढ़ता है। जैसे गुलदस्ता होता है ना, यह सृष्टि रूपी झाड़ भी फूलदान है। बीच में तुम्हारा धर्म, फिर इनसे और तीन धर्म निकलते हैं, फिर उनसे वृद्धि होती जाती है। तो इस झाड़ को भी याद करना है। कितनी टाल टालियाँ आदि निकलती रहती है। पिछाड़ी में आने वाले का मान भी हो जाता है। बड़ का झाड़ होता है ना, थूर है नहीं, बाकी सारा झाड़ खड़ा है। देवी देवता धर्म भी खत्म हुआ पड़ा है, बिल्कुल सड़ गया है। भारतवासी अपने धर्म को भूलकर नहीं जानते, अपने धर्म को ही भूल गए हैं, नहीं जानते, और सब अपने धर्म को जानते हैं। यह कहते हम धर्म को नहीं जानते हैं, इसलिए कह देते हिंदू धर्म के है, पूछो धर्म स्थापक कौन है हिंदू धर्म का, तो मूंझ जाते हैं। मुख्य है ही चार धर्म, बाकी छोटे छोटे तो अनेक है। इस झाड़ और सृष्टि चक्र को तुम अभी जानते हो। आदि सनातन देवी देवता धर्म का नाम ही गुम कर दिया है। फिर बाप उसकी स्थापना कर बाकी सब धर्म का विनाश कर देते हैं। परिवर्तन होता है ना। गोले के चित्र भी, पर भी ज़रूर ले जाना चाहिए। यह सतयुग वह कलयुग। कलयुग में कितने धर्म हैं? सतयुग में है एक धर्म। एक धर्म की स्थापना, अनेक धर्मों का विनाश कौन करता होगा? भगवान भी ज़रूर किसके द्वारा तो कराएंगे ना। बाप कहते हैं ब्रह्मा द्वारा आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना कराता हूँ। ब्राह्मण सो विष्णुपुरी के देवता बनते हैं। संगम पर तुम ब्राह्मणों को पवित्र बनने की ही गुप्त मेहनत करनी पड़ती है। तुम ब्रह्मा के बच्चे संगम पर भाई बहन हो। गंदी दृष्टि भाई बहन की रह नहीं सकती। स्त्री पुरुष दोनों अपने को Bk समझते हैं। इसमें बड़ी मेहनत है।
गंदी दृष्टि भाई बहन की रह नहीं सकती है ना। तो स्त्री पुरुष की कोशिश ऐसी हो जो बस हाथ लगाने के बगैर रह नहीं सकते थे। यहाँ भाई बहन को हाथ नहीं लगाना होता है, नहीं तो पाप की फीलिंग आती है। हम बीके है यह भूल जाते हैं तो फिर ख़त्म हो जाते हैं। इसमें बड़ी गुप्त मेहनत है। भल युगल हो रहते हैं, किसको क्या पता वह खुद जानते हैं। हम बीके हैं, फरिश्ते हैं, हाथ लगाना नहीं है। ऐसे करते करते सूक्ष्म वतनवासी फरिश्ते बन जाएंगे, नहीं तो फरिश्ता बन नहीं सकते। फरिश्ता बनना है तो पवित्र रहना पड़े। ऐसे जोड़ी निकले तो नंबर वन जाए। कहते हैं दादा ने तो सब अनुभव किया, पिछाड़ी में करके संन्यास किया है, बहुत मेहनत की तो उनको है जोड़ा, उनका भी जोड़ा बन जाता है। फिर उसमें ज्ञान और योग भी चाहिए। बहुतों को आप समान बनाए तब बड़ा राजा बने। सिर्फ एक बात तो नहीं है ना। बाप कहते हैं तुम शिव बाबा को याद करो, यह है प्रजापिता। बहुत ऐसे भी है जो कहते हैं हमारा काम तो शिव बाबा से है, हम ब्रह्मा को याद ही क्यों करें, उनको पत्र ही क्यों लिखे। ऐसे भी है। तुमको याद करना है शिव बाबा को, इसलिए बाबा फोटो आदि भी नहीं देते हैं। इनमें शिव बाबा आता है, यह तो देहधारी है ना। अभी तो तुम बच्चों को बाप से वर्षा मिलता है, वह अपने को ईश्वर कहते हैं, फिर उनसे क्या मिलता है? कितना घाटा पड़ जाता है भारतवासियों को। एकदम भारतवासियों ने देवाला मारा है। प्रजा से भीख मांगते रहते हैं। दस बीस वर्ष का लोन लेते हैं, फिर देना थोड़ी ही है। लेने वाले देने वाले दोनों ही खत्म हो जाएंगे, खेल ही खत्म हो जाना है। अनेक मुसीबतें सिर पर है। देवाला, बीमारियां आदि बहुत है। कोई साहूकारों के पास रख देते हैं और वह देवाला मार देते हैं तो गरीबों को कितना दुख होता है। कदम कदम पर दुख ही दुख है। अचानक बैठे बैठे मर जाते हैं। यह है मृत्युलोक। अमर लोक में तुम अभी जा रहे हो, अमरपुरी की बादशाह बादशाह बनते हो।
अमरनाथ, तुम पार्वतियों को सच्ची सच्ची अमर कथा सुना रहे हैं। तुम जानते हो अमर बाबा है, उनसे हम अमर कथा सुन रहे हैं। अब अमर लोक जाना है। इस समय तुम हो संगम युग पर। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। वाह बाबा वाह, शुक्रिया बाबा शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट, विचार सागर मंथन कर ब्रह्मा सो विष्णु कैसे बनते हैं, इस टॉपिक पर सुनाना है। बुद्धि को ज्ञान मंथन में बिजी रखना है। दूसरी पॉइंट, राजाई पद प्राप्त करने के लिए ज्ञान और योग के साथ साथ आप समान बनाने की सर्विस भी करनी है। अपनी दृष्टि बहुत शुद्ध बनानी है। वरदान है नाम और मान के त्याग द्वारा सर्व का प्यार प्राप्त करने वाले विश्व के भाग्य विधाता भव। जैसे बाप को नाम रूप से न्यारा कहते हैं, लेकिन सबसे अधिक नाम का गायन बाप का है, वैसे ही आप भी अल्पकाल के नाम और मान से न्यारे बनो तो सदाकाल के लिए सर्व के प्यारे स्वतः बन जाएंगे। जो नाम मान के भिखारीपन का त्याग करते हैं वह विश्व के भाग्य विधाता बन जाते हैं। कर्म का फल तो स्वतः आपके सामने संपन्न स्वरूप में आएगा, इसलिए अल्पकाल की इच्छा मात्रम अविद्या बनो। कच्चा फल नहीं खाओ, उसका त्याग करो तो भाग्य आपके पीछे आएगा। स्लोगन है, परमात्मा बाप के बच्चे हो तो बुद्धि रूपी पाँव सदा तख्त नशीन हो। अच्छा, कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो, सत्य बोलो, सोच समझ कर बोलो। निमित्त भाव, निर्माण भाव, निर्मल वाणी। ओम शांति।